हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है टेस्ट सीरीज शुरू हो चुका है और ये टेस्ट सीरीज रोज़ सुबह साढ़े पाँच बजे लाइव चलता है। तो रोज़ सुबह साढ़े पाँच बजे लाइव आप हमसे जोड़ के अपना टेस्ट दे सकते हैं। और आज की इस वीडियो में सभी विषयों से तीस महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न लिया गया है और ये जो तीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न है ये बोर्ड एग्जाम 2021 के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला नंबर प्रश्न है कि भारत में लगभग कितने खनिज पाए जाते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में लगभग कितने खनिज पाए जाते हैं। ए ऑप्शन है पचास, बी ऑप्शन है सौ, सी ऑप्शन है डेढ़ सौ, डी ऑप्शन है दो सौ। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में लगभग कितने खनिज पाए जाते हैं। तो भारत में लगभग सौ खनिज पाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि सब पुराने अच्छे नहीं होते, सब नए खराब नहीं होते, यह किसने कहा है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ए ऑप्शन है विवेकानंद, बी ऑप्शन है महात्मा गांधी, सी ऑप्शन है हजारी प्रसाद द्विवेदी, डी ऑप्शन है कालिदास। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सब पुराने अच्छे नहीं होते, सब नए खराब नहीं होते, यह किसने कहा है। तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा है, इसे आपको याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि ओम का नियम किसने दिया। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ओम का नियम किसने दिया। ए ऑप्शन है जॉर्ज साइमन, बी ऑप्शन है मार्टिन लूथर, सी ऑप्शन है न्यूटन, डी ऑप्शन है फैराडे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ओम का नियम किसने दिया। तो ओम का नियम यहाँ पे देखिए जॉर्ज साइमन ने दिया और जॉर्ज साइमन का पूरा नाम क्या है, तो जॉर्ज साइमन ओम है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि दो साइन दो थीटा बराबर रूट तीन हो तो थीटा का मान ज्ञात करें। यहाँ पे देखिए दो साइन दो थीटा बराबर यहाँ पे क्या दिया है, रूट तीन दिया है। तो बोल रहा है इस थीटा का मान आपको क्या करना है, निकालना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्रश्न लिखेंगे दो साइन दो थीटा बराबर यहाँ पे क्या दिया है, रूट तीन दिया है। तो बोल रहा है इस थीटा का मान ज्ञात करिए। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए दो इधर गुणा कर रहा है तो इधर आके क्या करेगा, भाग करेगा। तो इधर बच जाएगा हमारा साइन दो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, रूट तीन और बट्टा के नीचे क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए हमको साइन हटाना पड़ेगा, साइन हटेगा तभी यहाँ से थीटा का मान निकलेगा। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कि साइन कितने डिग्री का मान यहाँ पे रूट तीन बटा दो होता है। तो ये कितने डिग्री का मान रूट तीन बटा दो होता है, तो साइन साठ डिग्री का होता है। तो इसके जगह पे हम क्या लिखेंगे, साइन साठ डिग्री लिखेंगे। तो अब यहाँ पे देखिए लिखेंगे हम साइन टू थीटा बराबर यहाँ पे देखिए रूट तीन बटा दो की जगह पे हम क्या लिखेंगे, साइन साठ डिग्री लिखेंगे, क्योंकि साइन साठ डिग्री का मान कितना होता है, रूट तीन बटा दो होता है। अब यहाँ पे देखिए साइन से साइन क्या हो जाएगा, कट जाएगा।
दो थीटा बराबर कितना हो गया, यहाँ पे साठ डिग्री हो गया। तो हमको थीटा का मान निकालना है, तो दो इधर गुणा कर रहे हैं तो इधर आके क्या करेगा, भाग करेगा, यानी थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ डिग्री और बट्टा के नीचे आ जाएगा दो। कटा दीजिए, कितना बार में कटेगा, तीस बार में कटेगा, यानी थीटा का मान कितना निकल गया यहाँ पे तीस डिग्री निकल गया, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं। ए ऑप्शन है खादर मिट्टी, बी ऑप्शन है बांगर मिट्टी, सी ऑप्शन है रेगुन मिट्टी, डी ऑप्शन है काली मिट्टी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि नवीन जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं, तो खादर मिट्टी कहते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे बांगर मिट्टी कहते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि मंगम्मा किस शहर में दही बेचती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मंगम्मा किस शहर में दही बेचती है। ए ऑप्शन है पटना में, बी ऑप्शन है केरल में, सी ऑप्शन है सिवान में, डी ऑप्शन है बेंगलुरु में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मंगम्मा किस शहर में दही बेचती है, तो ये बंगलुरु शहर में दही बेचती है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक क्या होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है सात नंबर कि विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विद्युत वाहक बल का एसआई मात्रक वोल्ट होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है, इसे आपको याद रखना है। और विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है, कूलम्ब होता है, तो इसे भी आपको यहाँ पे याद रखना है। और विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि रूप की रक्षा किससे होती है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रूप की रक्षा किससे होती है। ए ऑप्शन है सत्य से, बी ऑप्शन है योग से, सी ऑप्शन है मिर्जिया से, डी ऑप्शन है वृत्ति से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रूप की रक्षा किससे होती है, तो जो रूप है उसकी रक्षा मिर्जिया से होती है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि जो ये संख्या दिया है इसका बहुलक ज्ञात करें। जो ये यहाँ पे संख्या दिया है इसका क्या निकालना है, आपको बहुलक निकालना है। तो बहुलक आपको पता होगा कि जो संख्या सबसे अधिक बार आई होती है वही उसका क्या होता है, बहुलक होता है। तो यहाँ पे देखिए नौ कितना बार आया है, तो दो बार आया है।
दस कितना बार आया है तो ये भी दो बार आया है, लेकिन ग्यारह देख लीजिए कितना बार आया है, एक बार, यहाँ पे दो बार और यहाँ पे तीन बार और यहाँ पे चार बार, यानी ग्यारह है जो सबसे ज्यादा बार आया है और जो संख्या सबसे ज्यादा बार आया होता है वही क्या होता है, बहुलक होता है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। जो ये संख्या दिया है इसका बहुलक क्या होगा, तो बहुलक यहाँ पे देखिए ग्यारह होगा क्योंकि ग्यारह सबसे ज्यादा है, यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है, बैलाडीला खान से कौन सा खनिज निकाला जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दस नंबर कि बैलाडीला खान से किस कौन सा खनिज निकाला जाता है। ए ऑप्शन है तांबा, बी ऑप्शन है सोना, सी ऑप्शन है हीरा, डी ऑप्शन है लौह। तो यहाँ पे आपको बताना है कि बैलाडीला खान से कौन सा खनिज निकाला जाता है, तो लौह निकाला जाता है, लौह खनिज, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि माँ किस कहानी से अनुदित कहानी है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ग्यारह नंबर कि माँ किस कहानी से अनुदित कहानी है। ए ऑप्शन है गुजराती, बी ऑप्शन है मगही, सी ऑप्शन है भोजपुरी, डी ऑप्शन है हिंदी। ग्यारह नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है कि माँ किस भाषा से अनुदित कहानी है, तो ये गुजराती भाषा से अनुदित कहानी है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि दोपहर के समय सूर्य कैसा दिखाई देता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दोपहर के समय सूर्य कैसा दिखाई देता है। ए ऑप्शन है लाल, बी ऑप्शन है श्वेत, सी ऑप्शन है नीला, डी ऑप्शन है बैंगनी। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दोपहर के समय सूर्य कैसा दिखाई देता है, तो दोपहर के समय सूर्य श्वेत दिखाई देता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और सुबह और शाम सूर्य कैसा दिखाई देता है, तो लाल दिखाई देता है, तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि चरित्र का निर्माण किससे होता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि चरित्र का निर्माण किससे होता है। ए ऑप्शन है संस्कारों से, बी ऑप्शन है बैर भाव से, सी ऑप्शन है अशांति से, डी ऑप्शन है शांति से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि चरित्र का निर्माण किससे होता है, तो चरित्र का निर्माण संस्कारों से होता है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न है कि आठ सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करें। एक वर्ग है जिसका भुजा कितना है, आठ सेंटीमीटर है। जो वर्ग होता है उसकी चारों भुजाएं आपस में क्या होती है, बराबर होती है।
और इसका भुजा यहाँ पे देखिए आठ सेंटीमीटर दिया है, तो बोल रहा है इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो वर्ग का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, तो ये होता है भुजा का स्क्वायर होता है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है कि वर्ग का क्षेत्रफल का यहाँ पे सूत्र क्या होता है, तो भुजा का स्क्वायर होता है। और यहाँ पे देखिए भुजा कितना दिया है आठ सेंटीमीटर, तो यहाँ पे रख दीजिए भुजा के जगह पे यहाँ पे रख दीजिए आठ सेंटीमीटर और इसका स्क्वायर है तो क्या कर दीजिए स्क्वायर। स्क्वायर का मतलब क्या होता है, दो बार गुणा, तो यहाँ पे कर दीजिए दो बार गुणा। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, आठ में आठ से गुणा होगा तो आठ अठाई कितना हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा। और सेंटीमीटर में सेंटीमीटर से गुणा होगा तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा चौंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। समझ में आ रहा है तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि ओपेक की स्थापना कब की गई। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ओपेक की स्थापना कब की गई। ए ऑप्शन है 1985 में, बी ऑप्शन है 1990 में, सी ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यानवे में, डी ऑप्शन है 1960 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ओपेक की स्थापना कब की गई, तो ये 1960 ईस्वी में की गई, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और ओपेक क्या है, तो ये जितने देश तेल उत्पादक करते हैं, उत्पादन करते हैं, उन देशों का ये क्या है, समूह है, तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है। और ओपेक का स्थापना कब की गई थी, तो 1960 ईस्वी में की गई थी। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। और वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। और इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद नहीं है तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि दही वाली मंगम्मा कहानी के लेखक कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि दही वाली मंगम्मा कहानी के लेखक कौन है। ए ऑप्शन है सूरदास, बी ऑप्शन है श्रीनिवास, सी ऑप्शन है सतकोड़ी होता, डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दही वाली मंगम्मा कहानी के लेखक कौन है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो ये श्रीनिवास है, इसे आपको याद रखना है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि जनन कितने प्रकार के होते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जनन कितने प्रकार के होते हैं। ए ऑप्शन है दो, बी ऑप्शन है तीन, सी ऑप्शन है चार, डी ऑप्शन है पांच। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जनन कितने प्रकार के होते हैं। तो जनन दो प्रकार के होते हैं, इसे आपको याद रखना है। एक होता है लैंगिक जनन और दूसरा होता है अलैंगिक जनन, तो इसे आपको याद रखना है। और जनन कितने प्रकार के होते हैं, तो दो प्रकार के होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अट्ठारह नंबर अठारह नंबर प्रश्न है कि तरक्की चाहने वालों को कितनी दोषों को त्याग देनी चाहिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है संस्कृत का कि तरक्की चाहने वाले लोगों को कितनी दोषों को त्याग कर देना चाहिए। ए ऑप्शन है पाँच, बी ऑप्शन है छः, सी ऑप्शन है सात, डी ऑप्शन है चार। तो यहाँ पे आपको बताना है कि तरक्की चाहने वालों को कितनी दोषों को त्याग देना चाहिए, तो छह दोषों को त्याग देना चाहिए, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि बिंदुओं दो तीन एवं माइनस दो तीन के बीच की दूरी ज्ञात करें। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। जो ये बिंदु है, एक ये है और एक ये है, इसकी बीच की दूरी आपको क्या करना है, निकालना है। तो बीच की दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, तो डायरेक्ट आप लोग याद रखिए x two minus x one the whole square plus क्या होता है यहाँ पे y two minus y one the whole square. अब यहाँ पे देखिए जो पहला बिंदु है इसमें पहला वाला एक्स वन होगा और दूसरा वाला क्या होगा, वाई वन होगा, और जो दूसरा बिंदु है इसमें पहला वाला एक्स टू होगा और दूसरा वाला क्या होगा यहाँ पे वाई टू होगा। बस इसमें आप लोग अब मान रख दीजिए। अब यहाँ पे देखिए एक्स टू कितना है, तो एक्स टू माइनस दो है, तो यहाँ पर रख दीजिए माइनस दो, और यहाँ पे देखिए माइनस है तो क्या दे दीजिए, यहाँ पे माइनस दे दीजिए। एक्स वन कितना है यहाँ पे दो है, तो यहाँ पे लिख दीजिए दो, और इसका द होल स्क्वायर है तो क्या कर दीजिए, द होल स्क्वायर दे दीजिए, प्लस है तो प्लस, ब्रैकेट है तो ब्रैकेट, वाई टू कितना है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं तीन है तो तीन, और माइनस वाई वन कितना है तो वाई वन भी तीन है, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन, और इसका स्क्वायर है तो क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। अब आप लोग ब्रैकेट के अंदर का सोल्व कर लीजिए, माइनस दो और माइनस दो कितना होगा यहाँ पे माइनस चार, और इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर प्लस यहाँ पे देखिए तीन में से तीन जाएगा, कितना बचेगा यहाँ पे जीरो, और जीरो का यहाँ पे स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए माइनस चार का यहाँ पे क्या है, स्क्वायर है, तो स्क्वायर का मतलब क्या होता है, ये दो बार गुणा होता है, तो यहाँ पे देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, और चार चौका कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, तो यहाँ पे लिख देंगे सोलह प्लस जीरो का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा। सोलह में जब जीरो से जोड़ेंगे तो ये कितना रहेगा, सोलह ही रहेगा, और सोलह का वर्गमूल कितना होता है, चार होता है, यानी ये जो बिंदु दिया है इनकी बीच की दूरी कितना होगा, चार होगा, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि भारत में प्रेस का जनक किसे कहा जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में प्रेस का जनक किसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है राजा राम मोहन राय, बी ऑप्शन है महात्मा गांधी, सी ऑप्शन है ईश्वर चंद्र, डी ऑप्शन है जेम्स हिक्की। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में प्रेस का जनक किसे कहा जाता है, तो जेम्स हिक्की को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो एक भी प्रश्न आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर।
इक्कीस नंबर प्रश्न है कि कवि वीरेंद्र डगवाल के अनुसार जीवन में क्या महत्वपूर्ण है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है इक्कीस नंबर कि कवि वीरेंद्र डगवाल के अनुसार जीवन में क्या महत्वपूर्ण है। ए ऑप्शन है सुख, बी ऑप्शन है नींद, सी ऑप्शन है भ्रमण, डी ऑप्शन है संघर्ष। यहाँ पे आपको बताना है कि कवि वीरेंद्र डगवाल के अनुसार जीवन में क्या महत्वपूर्ण है, तो संघर्ष महत्वपूर्ण है, ये आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में पनपते हैं? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है बाईस नंबर भी कि डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में पनपते हैं। ए ऑप्शन है साफ जल में, बी ऑप्शन है गंदा जल में, सी ऑप्शन है खारा जल में, डी ऑप्शन है मीठा जल में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में पनपते हैं, तो ये साफ जल में पनपते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि धर्म की रक्षा किससे होती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि धर्म की रक्षा किससे होती है। ए ऑप्शन है धन से, बी ऑप्शन है पूजा से, सी ऑप्शन है सत्य से, डी ऑप्शन है संतोष से। तो यहाँ पे आपको बताना है कि धर्म की रक्षा किससे होती है, तो धर्म की रक्षा सत्य से होती है, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न चौबीस नंबर। चौबीस नंबर भी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। यदि पहली संख्या ए तथा दूसरी संख्या 25 है, इनका मौसा 5 और लौसा 100 है, तो ए का मान निकाले। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। यहाँ पे आपको ए की मान निकालना है, यानी यहाँ पे पहली संख्या आपको निकालना है। तो यहाँ पे देखिए इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, लौसा और गुणे क्या होता है मौसा। ये आपको यहाँ पे याद रखना है। पहली संख्या क्या है, ए है, तो यहाँ पे लिख दीजिए ए गुणे दूसरी संख्या क्या है, यहाँ पे 25 है, तो यहाँ पर रख दीजिए 25। लसा कितना दिया है, तो यहाँ पे देखिए लसा इसका दिया है 100, तो यहाँ पर रख दीजिए 100। और मसा कितना दिया है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 5 है, तो यहाँ पे लिख दीजिए 5। अब यहाँ पे देखिए ए का मान हमको निकालना है, तो 25 इसमें गुणा कर रहा है, तो इधर आके क्या करेगा, भाग करेगा, तो इधर सिर्फ ए बचेगा और उधर क्या है 100 गुणे यहाँ पे 5 है और ये गुणा कर रहा है तो इधर आके भाग करेगा, नहीं ये बट्टा के नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए 25 चौका कितना होता है, 100 होता है। अब 4 में 5 से गुणा करा दीजिए, चार पच्चीस कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा, यानी ए का मान कितना निकलेगा, 20 निकलेगा। यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे 25 नंबर। 25 नंबर प्रश्न है कि भारत के लोग कौन सी भाषा सर्वाधिक बोलते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी कि भारत के लोग कौन सी भाषा सर्वाधिक बोलते हैं, यानी सबसे अधिक बोलते हैं। ए ऑप्शन है अंग्रेजी, बी ऑप्शन है जापानी, सी ऑप्शन है हिंदी, डी ऑप्शन है संस्कृत। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत के लोग कौन सी भाषा सर्वाधिक बोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए हिंदी भाषा सर्वाधिक बोलते हैं, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
काफी महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो प्लीज आप लोग वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखिएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे छब्बीस नंबर। छब्बीस नंबर प्रश्न है कि रसिक समाज की स्थापना किसने किया? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि रसिक समाज की स्थापना किसने किया। ए ऑप्शन है भारतेंदु, बी ऑप्शन है यहाँ पे घनानंद, सी ऑप्शन है प्रेमधन, डी ऑप्शन है रसखान। तो यहाँ पे आपको बताना है कि रसिक समाज की स्थापना किसने किया, तो रसिक समाज की स्थापना प्रेमधन ने किया, इसे आपको याद रखना है। यानी यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि अपघटक के उदाहरण है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि अपघटक के उदाहरण कौन से हैं। ए ऑप्शन है कवक, बी ऑप्शन है बाघ, सी ऑप्शन है बकरी, डी ऑप्शन है हरे पौधे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अपघटक के उदाहरण है, तो यहाँ पे देखिए जो कवक है ये क्या है, अपघटक के उदाहरण है, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ये देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे अट्ठाईस नंबर। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है कि बहुपद, यदि बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस पांच एक्स प्लस आठ के शून्य अल्फा बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करें। यहाँ पे आपको अल्फा प्लस बीटा का मान ज्ञात करना है, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, तो ये होता है माइनस बी बटा ए। अब यहाँ पे आपको बी का मान रख देना है, ए का मान रख देना है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स स्क्वायर में गुणा करेगा वो ए का मान होगा, जो केवल एक्स में गुणा करेगा वो बी का मान होगा, और जिसमें एक्स वाई कुछ भी नहीं होगा वो क्या होगा, सी का मान होगा। तो यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर रहा है, कुछ भी नहीं कर रहा है, जहां पे कुछ भी नहीं होता वहां पे एक होता है, जो एक्स में गुणा करते हैं वो बी होता है। तो एक्स में यहाँ पे पांच गुणा कर रहे हैं, यानी बी का मान यहाँ पे पांच है, और यहाँ पे देखिए सी का मान कितना है, यहाँ पे आठ है, बस इसमें रख दीजिए। यहाँ पे माइनस है तो माइनस बी का मान कितना है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पांच है तो पांच, और ए का मान कितना है, एक है, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। तो यहाँ पे देखिए माइनस पांच बट्टा एक का मतलब क्या हुआ, माइनस पांच हुआ, यानी यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं ये भी प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पे उनतीस नंबर। उनतीस नंबर प्रश्न है कि ननकाना साहब कहाँ स्थित है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि ननकाना साहब कहाँ स्थित है। ए ऑप्शन है भारत में, बी ऑप्शन है पाकिस्तान में, सी ऑप्शन है अफगानिस्तान में, डी ऑप्शन है श्रीलंका में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ननकाना साहब कहाँ स्थित है। तो जो ननकाना साहब है ये कहाँ स्थित है, तो ये पाकिस्तान में स्थित है, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ननकाना साहब कहाँ स्थित है, तो ये पाकिस्तान में स्थित है। और ननकाना साहब में गुरु, यहाँ पे जो गुरु नानक देव हैं उनका जन्म हुआ था, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न और अंतिम प्रश्न तीस नंबर। तीस नंबर प्रश्न है कि भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ। ए ऑप्शन है 1945 में, बी ऑप्शन है 1946 में, सी ऑप्शन है 1947 में, डी ऑप्शन है 1950 में। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ। तो भारत में संविधान सभा का गठन कब हुआ, 1946 ईस्वी में हुआ, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
तो अब आप हमें कमेंट करके बता दीजिए कि आपका तीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ, जल्दी जल्दी बता दीजिए। और यहाँ पे देख लीजिए होमवर्क प्रश्न। होमवर्क प्रश्न है कि जब एपी के प्रथम पद दो तथा सार्व अंतर तीन हो तो एपी के तीन पद लिखे या निकाले। तो यहाँ पे देखिए एपी का यहाँ पे प्रथम पद कितना दे दिया है, दो दिया है, यानी ए का मान यहाँ पे दो दिया है, और सार्व अंतर कितना दिया है, तीन दिया है, यानी डी का मान यहाँ पे कितना दिया है, तीन दिया है। तो बोल रहा है कि एपी के तीन पद आपको क्या करना है, निकालना है। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपका सही है वो आप हमें क्या कर दीजिएगा, कॉमेंट कर दीजिएगा। आपके कॉमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा, ताकि जब भी Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.